Hello friends, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि SBL का जो हेयर कलर है उसका मैं रिव्यू देने जा रही हूँ। एक्चुअली मुझे किसी व्यूअर ने बोला था कि SBL का जो हेयर कलर है वो हर्बल है, तो आप उसका रिव्यू दें। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी कि इस आ, को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए मेरी राय में। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट और शेयर करें और सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल बटन को भी दबाएं ताकि आगे आने वाले अच्छे अच्छे वीडियोस को आप मिस ना कर पाएँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये SBL का हेयर कलर डार्क ब्राउन, मुझे सिर्फ इसका नाम पता था कि ये SBL hair colour, ठीक है। और मैंने सर्च किया अमेजन पे डार्क ब्राउन, यहाँ लिखा है no ammonia, hundred percent grey coverage और यहाँ पे लिखा है with goodness of aloe vera, amla and hibiscus for silky and shiny hair, henna based hair colour है ये। आपको याद होगा मैंने खादी का हेयर कलर भी रिव्यू किया था जो कि हिना बेस्ड हेयर कलर था, उसमें बहुत सारे केमिकल्स एडेड थे जो मेरी मम्मी हमेशा से लगाती आ रही हैं और उनके बाल बहुत ज़्यादा वाइट हो गए हैं, पूरे के पूरे वाइट हो गए हैं अभी तक। और मैं इसको लेने के लिए जब मैंने अमेज़न पे सर्च किया तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं क्या करती हूँ कि मैं इसके इंग्रेडिएंट्स को देखती हूँ। तो यहाँ पे इन्होंने इंग्रेडिएंट्स जो दिए हुए हैं, आप साफ-साफ ये इंग्रेडिएंट्स देख सकते हैं कि इसमें लिखा है natural henna powder, sodium perborate monohydrate, para aminophenyl, sodium carboxy methyl cellulose, tartaric acid, paraphenyl diamine so sulphate, sodium sulphite, amla powder, meta amino phenol sulphate, dry extract of aloe vera hibiscus powder. तो फ्रेंड्स, इसमें बहुत सारे केमिकल्स हैं, ये केमिकल फ्री नहीं है, कहीं से भी ये केमिकल फ्री नहीं है, ये अमोनिया फ्री है जो कि इसके फ्रंट कवर पे लिखा है कि नो अमोनिया। तो ये केमिकल बेस्ड हेयर कलर है, तो I would not suggest to use this. अगर आप नेचुरल हेयर कलर में रहना चाहते हैं तो आप हिना, आंवला और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसको आप यूज़ करके अपने आ, बालों को काला कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली चीज़ हमें ये देखनी होती है कि यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, और आप यहाँ पे भी देख सकते हो इन्होंने की इंग्रेडिएंट्स अलग से भी दे रखे हैं और बैक साइड में भी हैं। तो आ, मैं ये परचेज़ करने जा रही थी कि thank God इन्होंने फुल इंग्रेडिएंट्स दिए हुए हैं और जिसको रीड करके अब मैं इसको नहीं खरीदूंगी और ना ही मैं आपको सजेस्ट। तो मैं आशा करती हूँ आप सबको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, और अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो आगे मिलते हैं अच्छे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। क्या है?